अमिताब बच्चन को आज बॉलिवुड का महानायक कहा जाता है, हाला कि उनकी यहां तक की राहें आसान नहीं रही। जब एक आक्टिंग करियर बनाने के लिए वो मुंबई आये थे, तब दिवंगत अभिनीता शशी कपूर ने उनकी काफी मदद की थी। उन्होंने अमिताब से कहा था कि तू हीरो बनने मुंबई आया है, छोटे रोल मत करना। दरसल अमिताब शशी कपूर के फिल्म बॉंबे टौकीज में एक फ्यूनरल सिंग की शूटिंग के दौरान भीड का हिस्सा बने थे, जिसके उन्हें 500 रुपाए मिलने वाले थे। ये बात उन दिनों की है जब अमिताब बॉलिवुड में स्ट्रकल कर रहे थे और उन्हें एक फिल्म में जूनियर आर्टिस के रूप में काम करने का ओफर मिला था। इस फिल्म के हीरो थे शशी कपूर जो बिगबी को पहले से जानते थे। अमिताब बच्चन बॉलिवुड में अपने दम पे पहचान बनाना चाते थे जिस कारण उन्होंने किसी से मदद नहीं मागी। जब वो फिल्म के सेट पे गए और डिरेक्टर ने उन्हें जूनियर आर्टिस की भीर्ण में खड़ा कर दिया तो शशी कपूर साहब की नजर अमिताब बच्चन पे पड़ी। तब शशी साहब ने अमिताब को अपने पास बुला कर काफी डान्टा। उन्होंने अमिताब को समझाया कि वो हीरो बनने के लिए मुंबई आये हैं। इस सरा के छोटे रोल उनके करियर को नुकसान पहुँचा सकते हैं। अमिताब ने शशी को अपनी खराब आर्थिक सिती के बारे में बताया। जिसके बाद शशी ने उनसे कहा कि पैसे मुझ से ले लो लेकिन ऐसे छोटे रोल मत करो। हाला कि अमिताब ने उनसे पैसे नहीं लिये और शूटिंग पूरी की। शूटिंग के बाद उन्हें 500 रुपाई भी मिले। शशी ने तब फिल्म के डिरेक्टर से कहा कि अमिताब का कोई भी शूट फिल्म में दिखाई नहीं देना चाहिए। शशी की बात मानते हुए डिरेक्टर ने फिल्म से अमिताब का शूट अटा दिया। अमिताब ने शेशी कपूर की बात माद और आगे कभी भी ऐसा कोई ओफर स्विकार नहीं किया शेशी कपूर ने अमिताब पे जो भरूसा जताया था उसे बिगबी ने कभी बरबाद नहीं किया और आगे चल कर बॉलिवुड के बड़े सितारे बन कर उभरे तो आपको हमारी विडियो कैसी लगी हमें कॉमन बॉक्स में कॉमन करके जरूर बताईए